और gyanvapi masjid मामले में कोर्ट के फैसले के बाद भी राजनीति जोरों पर है। owaisi ने कहा कि उन्नीस सौ इक्यानवे के आदेश का उल्लंघन है। इस पर केंद्रीय मंत्री कौशल किशोर ने कहा कि owaisi को इतनी चिंता है तो वो खुद Supreme Court क्यों नहीं चले जाते। साथ ही मदरसों में राष्ट्रगान को अनिवार्य किए जाने पर कहा कि इसमें किसी को भी राजनीति नहीं करनी चाहिए। साथ ही कांग्रेस के चिंतन शिविर पर वो बोले हैं कि कांग्रेस को सबसे पहले चिंता करनी चाहिए कि उनका नेता होगा कौन। इन तमाम मुद्दों पर केंद्रीय मंत्री कौशल किशोर से बातचीत की हमारी संवाददाता ममता चतुर्वेदी ने। सुनिए।
केंद्रीय मंत्री कौशल किशोर जी हमारे साथ हैं, इनसे बात करते हैं। ज्ञानवापी मामले की अगर बात करें तो लोअर कोर्ट की तरफ से एक फैसला आया है जिसको लेकर asaduddin owaisi कह रहे हैं इसको Supreme Court में भी चैलेंज किया जाना चाहिए, उनके हिसाब से ये सही नहीं है। आप इस फैसले को कैसे देखते हैं?
मैं समझ रहा हूँ कि जो कोर्ट का आदेश हुआ है वो विपक्ष को मानना चाहिए और सभी पक्ष के लोगों को मानना चाहिए। कोर्ट असलियत जानना चाहता है, इसलिए एक सर्वे वहाँ कराना चाहता है। उस सर्वे का <coughs> आर्डर ही कोर्ट ने दिया है। owaisi जी जो कह रहे हैं कि Supreme Court जाना चाहिए, तो owaisi जी को खुद Supreme Court चले जाएं, दूसरों को राय क्यों दे रहे हैं? उनको खुद Supreme Court जाना चाहिए, वो जा करके अपनी बात कहें। उनको किसी ने रोका नहीं, हमारे यहाँ अदालतें हैं, उसमें सबको जाने का अधिकार है। लेकिन असलियत तभी आएगी सामने जब उसका सर्वे होगा और उसका पूरा सर्वे निकल करके जो रिपोर्ट आएगी तभी पता चलेगा कि मस्जिद का नाम ज्ञानव्यापी क्यों।
योगी सरकार ने मदरसों में राष्ट्रगान को कंपलसरी कर दिया है, इसको लेकर owaisi कहते हैं कि राष्ट्रगान तो सब लोग गाते हैं, ऐसे में कंपलसरी करने की जरूरत क्या थी? ऐसे में जिस तरीके से कंपलसरी किया गया है, संघ और बीजेपी को सर्टिफिकेट देना पड़ेगा क्या कि जो मुस्लिम है वो राष्ट्रभक्त है?
नहीं, मदरसों में अगर राष्ट्रगान गाने के लिए कहा गया है तो क्या प्रॉब्लम है? तमाम मदरसों की शिकायतें रहीं कि राष्ट्रगान नहीं गाया जाता, वंदे मातरम तमाम जगह नहीं वो लोग बोलते, नहीं कहते। तो एक आस्था का मामला है ना, राष्ट्रगान देशभक्ति का गीत है और इसलिए वो गीत स्कूलों में, मदरसों में, सरकारी संस्थानों में बिल्कुल गाया जाना चाहिए, प्राइवेट संस्थानों में भी गाना गाया जाना चाहिए।
आखिरी सवाल, उदयपुर में कांग्रेस पार्टी तीन दिवसीय चिंतन शिविर कर रही है, नौ संकल्प शिविर उसका नाम दिया है और कांग्रेस पार्टी का साफ तौर पर यह कहना है कि चिंतन शिविर के बाद बीजेपी के खिलाफ एकजुटता कांग्रेस पार्टी में दिखाई देगी। आपको क्या लगता है कि चिंतन शिविर में वाकई कोई रिजल्ट निकल कर आएगा क्या?
असलियत में जनता की समस्याओं का विकल्प कांग्रेस के पास नहीं है।
आत्मनिर्भर भारत देश क्यों नहीं बना, इसका विकल्प कांग्रेस के पास नहीं है, क्योंकि ना उनके पास चिंतन है। जब सत्ता रही तब वो सोचे नहीं। आज वो जनता के सामने अपना विकल्प नहीं पेश करना चाहते, बीजेपी का विकल्प बनने की बात करते हैं। ये सोच ही दर्शाती है कि चिंतन नहीं है, बल्कि बीजेपी लगातार आगे क्यों बढ़ रही, इसकी चिंता है।
के लिए शुक्रिया। कैमरा पर्सन कमल के साथ ममता चतुर्वेदी, Jantantra tv, दिल्ली।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।